Hello everyone, AKTU seat allotment result third round का आ चुका है स्टूडेंट्स। तो आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले स्टूडेंट्स फ्लॉट फ्रीज कैसे करना है और स्टूडेंट्स अगर कोई फ्रीज कर देता है तो उसको फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए कब जाना है और जो फ्लॉट करता है उसको फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए कब जाना होगा। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सबसे पहले क्या करें, लॉगिन करके अपना देख लें कि उनको कौन सा सीट मिला है, कौन सा कॉलेज मिला है, ठीक है। अगर वो उस कॉलेज या उस ब्रांच से सेटिस्फाई हैं तो फिर वो सबमिट विलिंगनेस पे जा करके फ्रीज़ कर सकते हैं। अगर उनको लगता है कि जो कॉलेज चाहिए था वो मिल गया, अगर उनको फर्स्ट चॉइस मिल गया तो वो ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगा, लेकिन अगर फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है तो उनको फ्रीज या फ्लॉट करने होगा, ठीक है। फ्रीज या फ्लॉट करने का जो डेट है वो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कब तक कर सकते हैं, यानी कि आप देख सकते हैं दो नवंबर के पहले आपको करना है, ठीक है स्टूडेंट, थर्टी फर्स्ट से दो नवंबर के बीच में। और जो स्टूडेंट विड्रॉ करना चाहते हैं वो भी विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट ऑप्शन है विड्रॉ करने का। स्टूडेंट्स अब यहाँ पे आपके पास चॉइस फिलिंग का कोई ऑप्शन नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया था कि थर्ड राउंड में जो आप चॉइस फिलिंग कर रहे हैं वही लास्ट होगी। तो आपने जो चॉइस फिलिंग किया था, ठीक है, वही लास्ट चॉइस फिलिंग हो गया। अब आप चॉइस फिलिंग नहीं कर सकते, इंटरनल स्लाइडिंग में भी वही कंसिडर किया जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो अब आपके पास ऑप्शन है, या तो आप फ्रीज कर सकते हैं या फ्लॉट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको जो कॉलेज चाहिए था वो मिल गया तो फ्रीज कर सकते हैं। जो फ्रीज करेंगे उनको फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है एक से चार नवंबर के बीच में। फिजिकल रिपोर्टिंग से रिलेटेड एक मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। और जो फ्लॉट करेंगे, जिनको भी फर्स्ट चॉइस है, फर्स्ट चॉइस जिसका मिला उसका तो फ्रीज हो जाएगा ऑटोमेटिक। जिसको भी लगता है कि नहीं उसको भी वो चॉइस नहीं मिला है जो चाहिए था, ठीक है, तो वो क्या कर सकता है, फ्लॉट कर सकता है, ठीक है। फ्लॉट करने के बाद स्टूडेंट आपको ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगा नेक्स्ट राउंड में, ठीक है। और जब ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगा तो आपको फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जाना होगा, ठीक है। फिजिकल रिपोर्टिंग सात से नौ नवंबर के बीच में होगा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स फोर्थ राउंड में अगर फ्रीज होते हैं तो उनको सात से नौ नवंबर के बीच में जाना होगा, और जो अभी फ्रीज करेंगे थर्ड राउंड में, अभी जो फ्रीज कर देंगे उनको एक से चार नवंबर के बीच में जाना होगा, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को लाइक कर लें। और स्टूडेंट जैसे ही स्पॉट राउंड से रिलेटेड सीट वैकेंसी आएगी, और स्पॉट राउंड से रिलेटेड मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा करके देख भी सकते हैं, ठीक है, स्पॉट राउंड से रिलेटेड। Okay, thank you.